जाहिं दोस्त आज में कलास 10 से दोस्तो साइंस फिजिक से दोस्तो पहला चेप्लर परकास का परिवर्तन से दोस्तो परहेंगे दोस्तो परकास क्या है दोस्तो पहले जान लेतें परकास का उसके बाद हम अगला वीडियो बनाएंगे परकास परिवर्तन के बारे में ठीक दोस तो दोस्तों शुरू करते हैं परकास किसे काते हैं क्या है उसके बारे शुरू करते हैं परकास क्या है या किसे काते हैं दोस्तों इसकी परिवासा जान लेते हैं तो परकास दोस्तों परकार की क्या है उड़ जाए दोस्तों जो हमारी जो हमारी बस्तु को देखाने में हमारी मदद करते हैं ठीक दोस्तों अनिके सहिता करते हैं अगर जो परकास ना रहे दोस्तों किसी बस्तू को नहीं देख सकते हैं ठीक दोस्तों तो जान लेते हैं प्रिभासा जान लेते हैं ठीक दोस्तों पर्वासा जान लेते हैं परकास किसे काते हैं तो परकास एक परकार का उर लेकिन परकास के सहीता से हम बस्तुवों को देख पाते हैं ठीक दोस्तों परकास सोय दिखाई नहीं देता है लेकिन हम उसकी सहीता से निकी परकास के सहीता से हम बस्तुवों को देखते हैं ठीक दोस्तों अगर जो परकास ना रहे दोस्तों तो हम किसी बस्तुव को नहीं द दखाई देगा गया धर दurance Cry था सव्ला हर काण ना रहे तो हम मत दो को नहीं देख सकते हैं उसकी वह देखने के कि लिएंस परकास सकता होती है ठीक है धातर होगी परकास के परिभास अच्छा समझ गया है दो सब्ढों करता हूं अब जाना परकास जो दोसरा नियाम है जोसका दूसरा गुन है दोस्तो परकास देखाई नहीं देता लेकिन इसके सहिता से हम बस्तुमों को देखते हैं सवार हो परकास निर्वांत में चल सकता है इसकी जो चाल होती है से पारकास की चाल तीन गुनिएंदसफर पावर आठ मीटर सकेंड़ों होती है एक मीटर परती सेकंद चलती है ठीक दोस्तो अब परकास दोस्तो परकास सरण रेखा में चलती है दोस्तो सरण रेखा मतलब हुए सीधी रेखा में परकास चलती है ठीक दोस्तो परकास जो सीधी रेखा में चलती है कि दुटून है दुस्तों दिर्षाइ प्रकास की तरंग धहर 451 से 7800 एक स्टेंग तक होता है दोस्तों मोर्ण आपां लीको थो चलिए 9 से 588 जन से आस्टेंग होती है ठैक दोस्तों धूस्तों परकास परवर्टन माधियम परकास परिवर्ते माद्यं मंदे कांच वायू या। ऑधि से गुजर जाता। फारंतु अपरधी माद्य है लोहा लक्र या। आदि से नहीं गुजर सकता। ठीक दोस्तों तो गुलनी जाने है दोस्तों आप जान लेते हैं परकास परदीप्त बस्तु क्या होता है दोस्तों तो पहले जान लेते हैं परदीप्त बस्तु परदीप्त बस्तु परदीप्त बस्तु क्या है दोस्तों तो इसी बस्तु जो स्वयम परकास उत्पन करता है अ कैसा सूरज बिज्लीन की होता न होता है ठैक दोस्तों Аब बेसे को सुथभी बालब से भी कि वेदीक होता ह्ते शॉरज हो कहला आती है दोस्तों जाचा दर्मा हो गया मेज हो गया दोस्तों परतन हो इत्याइद यह सभी क्या प्रदिप्ध बस्तु है दोस्तों इसमें परकास नहीं होता है दोस्तों यह आप प्रदिप्ध बस्तु है दोस्तों इसकी सही या प्रदिप्ध बस्तुमों की सहीता से दि झाल